नमस्कार, Priya's veg kitchen and blogs में आप लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद लास्ट तक देखें, पसंद आता है तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज बना रहे हैं पालक का साबुत मसूर के साथ सब्ज़ी। तो देखिए, इसको आप दाल कहिए, ये साबुत मसूर है जिसको अक्खा मसूर भी बोलते हैं। कभी कभी क्या है ना, दाल खाते खाते मन उब जाता है या सब्ज़ी, या आपको ज़्यादा सब्ज़ी घर में कुछ नहीं है, कुछ यूनिक बनाना हो तो टू इन वन मेरे हिसाब से ये लगता है कि ये बनता है। तो जिसके लिए मैंने पालक को अच्छे से धो के, ये छोटा वाला पत्ता है पालक का जिसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो इसको धो के रख लिया। मसूर को भी धो के हम रख लिए हैं। तो पालक को बाद में कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले ये मसूर को जो मैंने धोया है इसको उबालना है। तो इसको बहुत ही अच्छी रेसिपी एक बार ज़रूर मेरे तरीके से आप लोग बनाएं, आप लोग को भी टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। और ये छोले जैसा भी यूज़ कर सकते हैं, सब्जी जैसा, या चावल के साथ तो दाल के रूप में भी, या रात के डिनर में बनाइए, दिन के Lunch में बनाइए, कभी भी बनाइए, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो ये मसूर दाल में ये पानी सिर्फ दाल को डूबने तक पानी दिए हैं। अब इसमें कुछ बेसिक मसाला जाएगा, जिसमें हल्दी। आप लोग इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा और कैसी बनती है रेसिपी ये भी बताइएगा। अचानक से लाइट चला गया इसलिए थोड़ा अंधेरा दिखने लगा। ये नमक स्वादानुसार, दालचीनी का बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा, खरा मसाला और दो तेज पत्ता जिसको धो के हम लिए हैं। अब इसको उबलने के लिए सीटी, इसको बहुत गलाना नहीं है, इसको 80 से 90 परसेंट पकाना है सिर्फ, कि दाने कुछ पके और कुछ थोड़े खरे खरे टाइप के रहें, बिल्कुल गल नहीं जाए, क्योंकि मसूर दाल होता है ना अक्सर बहुत जल्दी गलता है। तो अब हो गया है। तो देखिए ढक्कन खोले, दाल परफेक्टली कुक हो चुका है। देखिए आप लोग को दिखा भी रहे हैं, अभी बहुत गर्म है। तो कुछ दाने आपको बिल्कुल गले हुए जैसे नहीं लगेंगे, देखिए। तो अब चलें आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए इसमें मसाला तड़का लगाने के लिए एक हरी इलायची, दो लौंग, काली मिर्च के चार पांच दाने, ये हरी इलायची है, काली मिर्च के चार पांच दाने, ये सब खरा गरम मसाला, पिसा हुआ गरम मसाला यूज़ नहीं करेंगे, खरा गरम गरम मसाला। तो अदरक घस के ले लिए हैं, लाल मिर्च सूखा और एक तेजपत्ता तड़का के लिए भी। और इसमें सौंफ का तड़का लगाएंगे। आप लोग ना एक बार मसूर दाल जब पालक के साथ बनाइए ना, तो क्या होता है, दाल भी हो गई, हरा हरी सब्जी भी हो जाती है, पालक दे दीजिए तो बहुत न्यूट्रिशियस हो जाता है।
तो अब पालक को बिल्कुल महीन महीन काटना है। अच्छे से धो करके पाँच छः पानी से पालक को रख लिए थे। और पहले काटने से क्या होता है, पालक काला हो जाता है, इसलिए जिस समय तड़का लगाना दाल खुल गया, तब अब पालक को काटेंगे और जल्दी जल्दी सब। तो देखिए पालक भी कट गया है अच्छे से, बिल्कुल महीन, टमाटर को भी महीन फाइन चॉप कर लिया है। बिल्कुल थोड़ा सा सरसों का तेल, सरसों, जीरा और ये सौंफ, चौथाई चम्मच तीनों का हींग, सबका तड़का, काली मिर्च, तेजपत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी और ये सूखा लाल मिर्च। अब अदरक डाल के सिर्फ़ तीस सेकंड चलाना है, उसमें टमाटर और दाल में नमक डाले हुए हैं तो यहाँ सिर्फ़ टमाटर के हिसाब से नमक डालेंगे। काला नमक थोड़ा सा, जो टेस्ट और फ्लेवर दोनों को बढ़ाता है। कुछ पाउडर मसाला, हल्दी चौथाई चम्मच चौथाई चम्मच धनिया, चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और बिल्कुल चौथाई चम्मच का भी आधा काली मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर तीखा के लिए। आप लोग चाहिए तो यहाँ पे भी घी डाल सकते हैं, लेकिन हम घी को बाद में तड़का लगाएँगे। अब पालक डाल दिए, जैसे ही टमाटर गला पालक, देखिए कितने अच्छे से पालक भुन गया है। अब इसमें जो दाल बना हुआ है कुकर का वो पलट देते हैं। आप इसको सब्ज़ी के रूप में भी खाइए, खूब अच्छा लगेगा। और दाल के रूप में मतलब दोनों पर्पस इससे सॉल्व हो जाता है। एक चीज़ बनाइए तो। तो देखिए, कुकर को खंगार के भी थोड़ा सा पानी जो चिपका हुआ था तो थोड़ा पानी डाल के दे दिए। ये बहुत पतला नहीं रखेंगे, ऐसे कंसिस्टेंसी आप लोग अपने हिसाब से, लेकिन थोड़ा ये थिक ही रखेंगे और ये ठंडाएगा ना तो और थिक हो जाएगा। दाल हो चुका, अब उसको तड़का लगाने के लिए एक चम्मच घी, शुद्ध घी है, जीरा, गैस को बंद कर दिए, हींग, बहुत ज़्यादा घी गर्म हो चुका था, हींग, इसी टाइम पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये काश्मीरी लाल मिर्च है, और थोड़ा सा कसूरी मेथी, सिर्फ़ ऊपर से। जब आप सर्विंग बॉल पे ये तड़का को देखिए ऐसे आप सर्विंग बॉल में निकाल लीजिए पूरे दाल को, उसके बाद ऐसे तड़का लगाइए। तो देखिए मैंने अब सर्व करके दिखाया है। तो कितने सिंपल और झटपट बनने वाली सब्ज़ी है। मसूर दाल को फुलाने की ज़रूरत नहीं। तो आपके पास सिर्फ़ पालक है और मसूर है तो आप इससे टू इन वन रेसिपी बना सकती हैं। तो देखिए कैसा लगा बताइएगा। बिल्कुल सिंपल सी सब दाल कहिए, सब्ज़ी जो भी नाम इसको आप दीजिए, तो एक बार ज़रूर साबुत मसूर को बनाइए।